हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू आवर चैनल इस टीचिंग विद रीना फ्रेंड्स आज मैं आपको इस तरह के वर्क वाले सूट की कटिंग करने का बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगी तो देखे इसमें जो वर्क है वो कुछ इस तरह से दिया हुआ है नीचे की साइड में यहां पे यह ले सटैच है और यहां पे जो है यह बैक पार्ट भी है इसमें सेंटर में जोइंट लगा हुआ है तो यहां से हम क्या करेंगे यहां पर यह जो सिलाई लगी हुई है इसको हम खोल के जो हमारा back part है और front part है उसको हम अलग-अलग कर देंगे आज कल अक्सर जो work वाले suit हैं वो इसी तरह से ही आते हैं तो अभी क्या करेंगे front part को हम side में करेंगे और ये जो हमारा back part वाला piece बचा है इसमें से हमें back part भी निकालना है और sleeve भी निकालनी है तो एक side से हम इसको ऐसी ही double fold करके रख लेंगे तो देखें जो हमारा measurement है उसी measurement से हमें एक side से ही double fold करना है पूरे कपड़े को इस तरह से fold नहीं करना है अगर जो हम पूरे कपड़े को ऐसे fold करके cut करेंगे तो हमारी जो sleeve हैं उसमें हम long sleeve नहीं बना पाएंगे two part में हमारा कपड़ा निकल के आ जाएगा तो हमारा पूरा जो कपड़ा है वो भी खराब हो जाएगा तो हमें एक side से ही ऐसे measurement के हिसाब से ही double fold करके रखना है हमें जो इसका size बनाना है वो बनाना है 36 size का उसमें two inch margin लेते हुए हमने इसको ऐसे fold कर लिया है अब हम यहाँ पे निशान लगाएंगे तो देखे इसकी जो लंबाई है कपड़े की लंबाई हम उतनी ही रख लेंगे जितनी की ये है तो लंबाई हम अभी उतनी ही रख रहे हैं अब हम यहाँ पे निशान लगाएंगे इसके solder का solder जो हमें रखना है वो रखना है 7 inch का तो यहाँ पे हम 7 इंच पे निशान लगाएंगे और इसका जो arm hole है वो भी हम 7 इंच ही लेंगे तो यहाँ पे भी हम 7 इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से इस निशान को हम सीधा कर लेंगे और इसका जो हमें size रखना है 36 size तो उसका हमें यहां पे चौथाई लेना है जो की होगा 9 इंच तो हम 9 इंच पे निशान लगाएंगे अब यहां से हम इस तरह से नापते हुए एक निशान लगाएंगे 7 इंच पे यह जो निशान है यह हमारा कमर का निशान रहेगा एक निशान हम लगा लेंगे 14 इंच पे ये निशान हमारा hip size का रहेगा इन निशानों को ऐसे सीधा कर लेंगे अब देखें यहाँ पे हमें निशान लगाना है कमर का कमर है हमारी 32 size की उसका चोथाई लेना है 8 inch और जो हमारा hip size है वो है 38 inch उसका चोथाई लेना है 9,5 inch यानि कि 9 inch अब यहाँ पे भी हम सारे 9 inch पे ही निशान लगा लेंगे तो ये मैंने निशान जो लगाएं है अब इन निशानों को हमें मिला देना है तो इस तरह से देखिए इन निशानों को हम मिला देंगे यहाँ से एकदम सीधा निशान लगा लेंगे बाहर के साइड में यहाँ पे हमें 1 इंच मार्जन लेना है और हिप साइड के उपर से हमें 1.5 इंच मार्जन रखना है जहाँ पे हम फिटिंग का निशान लगाएंगे अब देखें यहाँ पे यह जो ब्रेश्ट साइड का निशान लगाया था वहां से 2 इंच पे एक निशान लगाएंगे और यहां से हम 2 पॉइंट तक ऐसे अंदर करते हुए सीधी लाइन बना लेंगे इससे जो हमारे आर्म होल में जोल आती है वो नहीं आएगी अब हमें यहां पे आर्म होल का सेव देना है तो यहां पे हम एक निशान लगाएंगे 1.5 इंच पे और यहां से हमें आर्म होल का सेव देना है यह मैंने आर्म होल का सेव दे दिया नेक का निशान लगा लेते हैं अभी हम इसमें नेक की कटिंग नहीं करेंगे लेकिन हम आपको निक का निशान लगा के बता दे रहे हैं नेक वीर्थ हमने अभी यहाँ पे ली है 2 इंच डीपनेस ली है 7 इंच और यहाँ पे इस तरह से बॉक्स बनाते हुए निक का सेव दे देंगे यह मैंने निशान लगा लिया और यहाँ से हम half इंच इसकाOULडर जो है वो भी डाउन कर लेगे तो यह मैंने निशान लगा लिया है Hem अभी हम जो निशान लगाए हैं इन ही इसानों पे ही इसकी cutting कर लेंगे नेक की cutting अभी हमें नहीं करनी है यह देखिए इस तरह से हमने cutting कर लिया है अब यहाँ पे जो कमर के और हिप के निशान लगाये थे इनपे हमें इस तरह से छोटे-छोटे से कट लगा लेने हैं इस तरह से यहाँ पे हम यह कट लगा लेंगे तो यह हमारे back part की cutting हो गई है अभी यह जो कपड़ा देखे बचा हुआ है इसमें से हम sleeve निकाल लेंगे तो sleeve की cutting अभी हम बाद में करेंगे अभी इसको हम side में करते हैं और अब हम करते हैं front part की cutting तो हम front part को ले लेंगे और इसको हम यहाँ पर ऐसे रखेंगे और यहाँ पर देखें इसमें नीचे की side में जो यह lace है इसको भी हम निकाल देंगे तो यहाँ पे इस तरह से खीचते हुए इसे नहीं निकालना है जो हमारा धागा है धागे को इस तरह से खीचके तोड़ते हुए इसे निकालना है अगर जो हम लेज खीचके निकालेंगे तो जो हमारी लेज है वो खराब हो जाएगे तो देखे यहाँ पे मैंने ये लेज निकाल दिया है इसको हम बाद में लगा लेंगे तो अभी इसको हम side में करते हैं और अब हम करते हैं इसकी cutting तो देखे यहाँ पे हमारा जो नेक है इसकी broadness जो है वो है 7 inch तो इसकी broadness ज़्यादा है तो अभी इसकी broadness हम पूरी ही रख लेंगे वो हम बाद में बताएंगे और यहां से हम center से एक side की चोड़ाई ना पेंगे तो हमारी एक side की जो चोड़ाई आ रही थी वो आ रही थी 14 and 2 point 14 इंच 2.R ही थी तो हम पे हमने निशान लगा लिए और इन निशानों को ऐसे पकड़ते हुए इसको हम center से फोल्ड कर लेंगे इस तरह से हमें इसको फोल्ड करते हुए रखना है अब यहाँ पे देखे हमें देख लेना जो हमारा निशान को हम सीधा कर लेंगे तो यह निशान हमें निशान की deepness नापते हुए ही लगानी है अगर जो आपका नेक ज्यादा deep है तो इसको आप design के बराबर से भी लगा सकते है अभी हम back part को लेंगे और जो हमने सीधी लाइन उपर की side में ड्रा करी थी वहीं से इसको इस तरह से मिलाते हुए इसको उपर रख लेंगे एकदम बराबर से ही ऐसे मिलाते हुए रखना है और इसी सेप में हम निशान लगा लेंगे एकदम बराबर से ही हमें ऐसे निशान लगा लेना है और फिटिंग वाले निशान भी हमने लगा लिये हैं अभी देखे यह जो हमने फिटिंग वाले निशान लगाए हैं इनको भी हम बराबर से ऐसे मिला लेंगे यह देखें और यहां पे जो हमारा आर्म होल है उसमें भी हम हाफ इंच डेप करके निशान लगा लेंगे यह देखें यह मैंने निशान लगा लिए हैं और अब हम यहां पे इसी सेप में इसकी कटिंग कर देंगे यह देखें इस तरह से मैंने इसकी कटिंग कर लिया है अब यहां पे हम देखते हैं निक की जो डीपनेस है वो कितनी है वो यहां पे है 7 अन्ड हाफ इंच तो बनके यह 7 इंच का रेडी होगा डीपनेस में और इसकी जो ब्राडनेस थी वो थी 7 इंच तो यहाँ पे देखे हम back part को लेंगे अभी हमें क्या करना है कि front part की जो broadness है वो थोड़ी सी जादा है तो यहाँ पे भी हम back part में इसी बराबर से ही broadness में निशान लगा लेंगे यह देखे यह मैंने यहाँ पे निशान लगा लिया है यह हमारा एकदम fitting वाला निशान है अब इसके आधा इंच अंदर की side में एक निशान लगाएंगे और यहाँ से जो हमने back part की deepness रखी थी वो रखी थी 7 इंच तो इसमें हमने 2 इंच कम कर दिया है हमने इसकी deepness लिए 5 इंच और यहाँ से इस तरह से box बनाते हुए निशान का सेब दे देंगे अगर जो यहाँ पे हम back part की deepness 7 इंच रखते तो जो हमारा निशान है वो shoulder से गिरता इसी वज़े से हमने इसकी deepness जो है वो 2 इंच कम कर दिया अब यहाँ पे देखिया आधाई इंच सिलाई में चला जाएगा तो जो हमारे front part की broadness है उसी के बराबर में यह भी हो जाएगा और अगर जो आपको गले की चोड़ाई कम करके बनाना है तो उसका link आपको description box में मिल जाएगा यहाँ से अभी यह part जो है नीचे से छोटे बड़े हैं उनको जब हम ले सटाइज करेंगे तब बराबर के कर लेंगे अभी हमारे पास यह जो कपड़ा बचा हुआ है इसमें से हम इसके sleep की cutting करेंगे तो इसको हमें ऐसे four fold में रख लेना है यह देखिये मैंने यहाँ पे four fold में रख लिया यहाँ से जो भी कपड़ा तिर्चा है इसको हम इस तरह से सीधा निशान लगाते हुए कट करके सीधा कर लेंगे यह देखिये दोनों साइड मैंने कट कर लिये हैं अब यहाँ पे हमें sleep के निशान लगाने हैं तो इसमें जो इसकी total लंबाई आ रही है वो आ रही 19 इंच आधा इंच हमारा solder joint में चला जाएगा और यहाँ पे एक इंच जो हम मोहरी को fold करेंगे उसमें चला जाएगा तो हमारी जो sleep है वो 79.5 इंच की बनके ready हो जाएगी देड़ इंच हमारा margin में निकल जाएगा इस निशान को हमने सीधा कर लिया है अब यहाँ पे हमें sleep की fitting का निशान लगाना है जो की हम ले रहे हैं साढ़े साथ इंच यहाँ से हम 3 इंच down करेंगे और इसकी जो हमें मोहरी रखनी है वो रखनी है फाइव इंच की फाइव इंच पे निशान लगाएंगे प्लस एक इंच margin रख लेंगे अब यह जो हमने निशान लगाएं है इन निशानों को हमें safe खटकी से मिलाना है इस तरह से जब हम इस से इस तरह से safe देंगे तो हमारी जो sleep का safe है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनके ready होगा तो इस तरह से यहाँ पे margin वाला भी निशान लगा लेना है इसी वराबर से अब यहाँ पे हम sleep का safe देंगे यह देखे और जो हमारा front part होता है उसमें हम half inch की गहराई कट करते हैं उसका भी निशान लगा लेंगे यह मैंने निशान लगा लिए हैं अब इसी safe में हमें इसकी cutting करनी है यह मैंने यहाँ पे cutting कर लिया है अब यहाँ पे देखे two parts यहाँ से उठाएंगे इस तरह से और जो हमारे front arm hole की गहराई है उसको भी इस तरह से cut कर लेंगे और यहाँ पे जो हमारे front part है उनमें हम इस तरह से निशान भी लगा लेंगे ताकि हमें पता चले तो यह हमारी जो sleeve है यह भी cut के ready हो गई है और यह जो हमारा suit है यह पूरा cut के ready हो गया है I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर जो कोई doubt रह गया है तो आप मुझे comment box ने पूँच सकते हैं वीडियो अच्छी लगी हो तो like करिएगा चैनल को भी subscribe कर लिजेगा इसी तरह की useful वीडियो देखने के लिए thanks for watching my video